I hope आप सब अच्छे होंगे। तो पिछले क्लास में, पिछले लेक्चर में हम लोग देख चुके थे प्रोकैरियोटिक का स्ट्रक्चर देखे थे। एक बार हम लोग फिर से अभी शुरू करते हैं प्रोकैरियोटिक का स्ट्रक्चर देखते हुए आगे बढ़ते हैं। और आज का जो क्लास होगा वो प्रोकैरियोटिक के ऊपर में होगा और हम लोग क्या है प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक्स के बारे में डिफरेंसेस देखेंगे। आपका ये जो आप पीडीएफ देख रहे हैं ये प्योर NCERT बेस्ड है, घबराने की ज़रूरत नहीं है कि अगर कोई अदर आपको NCERT का लोगो या NCERT का पीडीएफ नहीं दिख रहा तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये NCERT से नहीं है, ठीक है। ये प्योर NCERT है। और दूसरी बात कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है, तो प्लीज़ डोंट स्किप इट, आप पूरा वीडियो देखिए, पूरा लेक्चर देखिए, आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। अपने क्लासमेट, अपने अदर बायो जो आपके फ्रेंड है सर्कल में है, उनके साथ में ज़रूर शेयर करें, ठीक है, और मेरे साथ में कनेक्ट होइए, ओके। तो अब हम लोग क्या है कि शुरू करते हैं यहाँ पे। सबसे पहला कि अगर हम बात करें यहाँ पे कि जो पिछले क्लास में हम लोग प्रोकैरियोट्स देखना शुरू किए थे, तो जो प्रोकैरियोट्स है उसका स्ट्रक्चर हम लोग देखे थे, बैक्टीरियल सेल का एक एनाटॉमी देखे थे। और प्रोकैरियोट्स में हमने बात ये बात बता चुके हैं आपको कि जो प्रोकैरियोट्स है, प्रोकैरियोट में सिर्फ आपको Bacteria देखने के लिए मिलेगा। क्या देखने मिलेगा? Bacteria, ठीक है। यानी कि प्रोकैरियोट्स में आपको कौन सा किंगडम आएगा यहाँ पे? मोनेरा, या कह लीजिए कि मोनेरा में प्रोकैरियोट्स आते हैं। मोनेरा में क्या आते हैं? प्रोकैरियोट्स। और प्रोकैरियोट किसी भी किंगडम में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, ओके। प्रोकैरियोट्स सिर्फ और सिर्फ मोनेरा किंगडम में आते हैं। और मोनेरा किंगडम में क्या है? बैक्टीरियल, जिसको हम लोग बोलते हैं Bacteria, उसमें सबसे ज़्यादा होता है। क्या होता है? Bacteria होता है, ओके। तो Bacteria का स्ट्रक्चर तो हम लोग देख चुके थे। चलिए अब हम लोग देखें यहाँ पे कि Bacteria के बारे में और क्या-क्या यहाँ पे, यानी कि प्रोकैरियोट्स के बारे में क्या-क्या और हम लोग अभी देखेंगे। ये मैंने जो पिछले क्लास में स्ट्रक्चर मैंने बता दिया, फिर भी मैं बता देता हूँ कि जो सबसे पहली तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये एक सेल है, Bacteria, बैक्टीरियल सेल। सबसे बाहर का जो लेयर होता है उसको कहते हैं कैप्सूल, दूसरा लेयर होता है सेल वॉल, तीसरा होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, एंड फिर आप उसके अंदर में देखेंगे जो फ्लूइड है उसको हम लोग कहते हैं साइटोप्लाज्म। इसके अंदर में Bacteria में आपको कोई भी सेल ऑर्गेनल्स नहीं पाए जाएंगे। सेल ऑर्गेनल्स पिछली क्लास में मैंने बताया था कि जो सेल को फंक्शन करने में रोल प्ले करवाता है या फिर एक तरह से कह सकते हैं हेल्प करता है, सेल का एक तरह से ऑर्गन, इसीलिए उसे कहते हैं सेल ऑर्गेनल्स। तो Bacteria में ना आपको सिर्फ और सिर्फ राइबोसोम देखने मिलेगा। Bacteria में जो डीएनए होता है उसे हम लोग न्यूक्लियोइड सर्कुलर डीएनए कहते हैं। यहाँ पे ये आपको दिख रहा होगा, असल में ये मेन डीएनए है Bacteria का। ये क्या है? ये मेन डीएनए होता है। ये वेल डिफाइंड नहीं होता है, इसके ऊपर में किसी भी तरह का परत, असल में क्या होता है, जैसे मान के चलिए कि जो बॉस होता है, बॉस को एक्स्ट्रा सिक्योरिटी चाहिए कि नहीं चाहिए, तो लेकिन यहाँ पे क्या है ना कि जो यूकैरियोट्स हैं, यूकैरियोट्स में मिलता है वो सिक्योरिटी जिसको हम लोग न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं, ठीक है। यानी इसके ऊपर में भी एक और आपको परत दिखेगा न्यूक्लियस के ऊपर में, लेकिन जो न्यूक्लियोइड है यानी Bacteria का है, Bacteria में आपको ये क्या है, आपको बाहरी परत आपको देखने के लिए क्या है, नहीं मिलेगा। इसके ऊपर में किसी भी तरह का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने नहीं मिलेगा, इसलिए इसे न्यूक्लियोइड कहते हैं, या तो एक तरह से कह सकते हैं नॉट वेल डेवलप, ठीक है। इसके अलावा भी एक और एक्स्ट्रा डीएनए होता है जो कि सर्कल में होता है। ये दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, ये वाला स्ट्रक्चर में देखिए प्लाज्मिड, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मिड। मूव करने के लिए इसके पास में होता है फ्लैजेला, ठीक है। ये फ्लैजेला किसी Bacteria में आपको दो फ्लैजेला, किसी में चार फ्लैजेला, किसी में पांच फ्लैजेला ऐसे देखने के लिए मिलेगा, जो कि NCERT में नहीं है, बट मैं इस पीडीएफ में आपको दिखाऊंगा, नाम भी बता दूंगा, आपको एक तरह से याद रखना है उसे, ठीक है। फिर उसके बाद में पाइलस होता है, ये आपको दिख रहा है, ये पाइलस हो गया। फिर उसके बाद में और क्या है, यहाँ पे पाइलस हो गया, इसके पास में और एक फिम्ब्री भी प्रेजेंट होता है, जो कि अभी हम लोग देखेंगे टॉपिक में, ठीक है। ये मूवमेंट में सरफेस पे अटैच होने में मदद करता है ये पिली, और या, या इसे हम लोग पाइलस कह लीजिए या पिली कह लीजिए, ठीक है, ये चीज़। फिर उसके बाद में क्या है, ये हमने स्ट्रक्चर देखा। अब हम लोग आते हैं क्या, थ्योरी पे, ओके। आपको क्या दिख रहा होगा कि it lacks membrane bound organelles. इन जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उसमें आपको किसी भी तरह का ऑर्गेनेल्स नहीं देखने मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ राइबोसोम आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है ना। क्या देखने मिलेगा, राइबोसोम देखने के लिए मिलेगा। Bacteria जो है किससे बिलोंग करता है, मोनेरा किंगडम से। इसमें आपको क्या एंड ब्लू ग्रीन एल्गी यानी साइनोबैक्टीरिया जो है वो आपको यहाँ पे बताया गया है। Prokaryotes have cell wall, prokaryote के पास में सेल वॉल होता है, कैप्सूल भी होता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होता है, हमने सब देखा। लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक प्रोकैरियोट ऐसा है जिसके पास में सेल वॉल नहीं होता है। कौन सा, माइकोप्लाज्म। माइकोप्लाज्म के पास में सेल वॉल नहीं होता है, ठीक है। प्रोकैरियोट्स की बात माने तो प्रोकैरियोट्स प्रेजेंट मेसोसोम, मेसोसोम आपको दिखेगा यहाँ पे, ठीक है ना, मेसोसोम आपको देखने के लिए मिलेगा प्रोकैरियोट्स में। और आपको क्या चीज़ है, प्लाज्मिड्स भी देखने के लिए मिलेंगे, जो कि मैंने बताया था साइटोप्लाज्म में आपको राइबोसोम, मेसोसोम, ठीक है। मेसोसोम क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा। जैसे कि ये सेल है, ये बैक्टीरियल सेल है, ठीक है ना, ये एक बैक्टीरियल सेल है, ठीक है, ये बैक्टीरियल सेल है। अब ये इसका अंदर का क्या है, सेल वॉल है, ये, ये अंदर की ओर इस तरह से क्या है ना, उभार आ जाता है, अंदर की ओर ऐसे निकल जाता है। तो ये अंदर में जो एक्सटेंशन निकला इसी को हम लोग कहते हैं क्या, मेसोसोम कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं, मेसोसोम। जैसे फिर से एक अच्छा सा फिगर बनाते हैं, ये हो गया, ये हो गया, एक ऐसे अंदर की तरफ में ऐसे निकल जाएगा, फिर ऐसे अंदर की तरफ निकल जाएगा, ऐसे अंदर की तरफ में, ऐसे अंदर, ऐसे, ठीक है। आया बात समझ में चीज क्लियर? तो इसे हम लोग कहते हैं मेसोसोम, ठीक है ना। अब चलिए यहाँ पे अगर हम बात करें कि Bacteria, तो Bacteria में आपको क्या है, कौन कौन से शेप के आपको देखने के लिए मिलेंगे सेल।
कोकाई हो गया, ठीक है। आपको क्या है, कोकाई आपको देखने के लिए मिलेगा। कोकाई कहने का मतलब हो गया यहाँ पे कोकाई मतलब स्फेरिकल शेप का होगा। अगर बैसिलस आ गया, बैसिली मतलब समझ जाइए वो रॉड शेप का सेल होता है, यानी कि वो रॉड मतलब एक तरह से बोलते हैं ना, ये दिख रहा है आपको, ये शेप, ये शेप दिख रहा है, ये रॉड शेप का। कोकाई यानी स्फेरिकल में होगा। अब देखिए याद रखिएगा, अगर वो सिर्फ दो होगा तो उसको हम लोग कहेंगे क्या चीज़, यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे दो कोकस है, यहाँ पे एक तरह से मतलब बोल सकते हैं स्ट्रेप्टोकोकस, मोनोकोकस, डाइकोकस, ट्राइकोकस ऐसे करके बोला जाता है। जैसे ये है, इसको हम लोग कहेंगे डाइकोकस Bacteria. क्यों? क्योंकि इसमें दो, अ, सेल है, यहाँ पे दो बैक्टीरियल सेल है, ठीक है। चार में आपको दिख रहा है ये चार तरह से इस तरह से। फिर आपको स्फेलोकोकस, स्फेलोकोकस उसको बोलते हैं जो कि पूरा बंच में आपको इस तरह से क्या है आपको देखने के लिए मिल रहा होगा, ये बंच में प्रेजेंट है, ठीक है ना। रॉड सेल में आपको दिख रहा होगा ये क्या है, रॉड में आपको ये एक रॉड जैसा, ये टाइफॉइड जैसे सैल्मोनेला टाइफी, उसका जो शेप होता है वो रॉड शेप का होता है। विब्रियो कोलेरा, जिससे कोलेरा बीमारी होता है, उसका जो शेप होता है ना वो असल में कॉमा शेप का होता है, कुछ ऐसे कॉमा शेप का, ठीक है। कॉमा समझते हैं ना, कॉमा शेप का, तो इसलिए इसको हम लोग कहते हैं विब्रियो कोलेरा, जो कि कॉमा शेप का होता है, ठीक है। एक होता है स्पाइरल शेप, ये असल में यहाँ पे विब्रियो कोलेरा ये विब्रियो में आता है, एक ये हो गया तीसरा। और जो स्पाइरल होता है ना वो स्पाइरल कुछ इस तरीके से घूंचा हुआ होता है, ये स्पाइरल शेप का होता है। तो चार शेप आपको याद रखना है, कोकाई, रॉड शेप, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक हो गया कोकाई यानी स्फेरिकल शेप, एक हो गया बैसिली यानी रॉड शेप, एक हो गया स्पाइरल जो कि आपको इस तरह से घुमा हुआ दिखेगा, और एक होता है विब्रियो कॉलेरा, ये हो गया चौथा, ठीक है, ये हो गया तीसरा, ये हो गया दूसरा, ये हो गया पहला, ठीक है। इस तरह से चार शेप आपको तो याद ही रखना है। विब्रियो कॉलेरा मतलब कॉमा शेप, स्पाइरल शेप में आपको क्या है यहाँ पे स्पाइरल शेप इस तरह से घूंचा हुआ दिखेगा, स्पाइरलम, ठीक है, स्पाइरलम Bacteria जिसे हम लोग कहते हैं, स्पाइरल शेप का। डन यहाँ पे तक क्लियर। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये तो हमने देखा शेप के बारे में, ठीक है। अगर हम बात करें कि शेप का जो स-, ये यानी कि जो सेल्स के साइज होते हैं वो साइज कितने हो सकते हैं, अगर अनुमान लगाया जाए तो कितने। जैसे देखिए एक सिंगल सेल का साइज होता है ऑस्ट्रिच एग का कितना, हंड्रेड मिली, अ, हंड्रेड मिलीमीटर का। एक इंसान का हाइट कितना होता है, वन मीटर का, ठीक है। एक नॉर्मल चिकन एग कितना होता है, वही पचास मिलीमीटर कह सकते हैं एक तरह से, पचास मिलीमीटर का। मेंढक का अंडा वन मिलीमीटर जो कि दिख जाता है, मेंढक का अंडा हम लोग को आँख से दिख जाता है। इंसान का सेल नहीं दिख सकता है जो कि अप्रॉक्स कितना है, यहाँ पे बता सकते हैं कि इंसान का और प्लांट सेल का साइज जो है अप्रॉक्स सेम सेम है, पचास माइक्रोमीटर होता है। Bacteria सेल उससे भी छोटा होता है, वन माइक्रोमीटर, ठीक है। वायरस जो है, वायरस जो है आपको सौ नैनोमीटर में आपको दिखेगा, नैनोमीटर छो-, छोटा होता है माइक्रोमीटर से, ठीक है ना, ये चीज़ याद रखिएगा।
फिर यहाँ पे अगर हम बोले लिपिड्स या मॉलिक्यूल एटम, एटम कितना होता है, 0.1 नैनोमीटर का होता है एटम का साइज। देखिए यहाँ पे तो ये साइज याद रखिए, जो कि नॉर्मल लाइट, लाइट माइक्रोस्कोप से, यानी नॉर्मल जो माइक्रोस्कोप लैब में होता है ना, वो लाइट माइक्रोस्कोप उसे कहते हैं। वो नौ, अ, तकरीबन कह सकते हैं कि Bacteria हमको दिख सकता है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया दिख सकता है, ठीक है, एनिमल सेल, प्लांट सेल, ऐसे करके ये फ्रॉग सेल को भी देख सकते हैं अच्छे से, किसमें, लाइट माइक्रोस्कोप में। बाकी जो अंडा का सेल हो गया, ऑस्ट्रिच का एक हो गया, वो सब क्या हम लोग नेकेड आई से देख सकते हैं। अंडा का भी एक नेकेड आई से हम लोग देख सकते हैं, ठीक है ना। ये चीज़ आ गई बात समझ में। फिर उसके बाद में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में जो कि क्या है, 0.1 नैनोमीटर वाला हम लोग देखते हैं, यहाँ पे 10 नैनोमीटर तक का, ठीक है, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, ठीक है। अब आगे हम लोग बढ़े यहाँ पे कि क्या यहाँ पे है कि देखिए Bacteria है, धरती पे आपको Bacteria ना बहुत जगह पाए जा सक-, पाए जा सकते हैं। चाहे हम बात करें सॉइल का, एयर का, वाटर का, हर जगह एबायोटिक एंड बायोटिक्स में आपको हर कंपोनेंट में देखने के लिए मिलेगा धरती का। बायोटिक जो जीवित, एबायोटिक जो आजीवित है उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे अगर हम बोले कि कुछ Bacteria बहुत ही एक्सट्रीम कंडीशन में पाया जाता है, तब उसको क्या बोलते हैं, वैसे Bacteria जैसे बोलेंगे ना कि अगर हमने बोला कि एक ऐसा भालू जो कि स्नो में पाया जाता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमन सी बात है कि क्या बोलते हैं उसको, पोलर बियर कहते हैं, है कि नहीं चीज़, क्या कहते हैं उसको, पोलर बियर। लेकिन अगर हम यही बात अगर बोले कि एक ऐसा Bacteria जो कि सिर्फ और सिर्फ एक्सट्रीम कोल्ड कंडीशन में पाया जाएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, यहाँ पे सैक्रोफाइल्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे उसको, सैक्रोफाइल्स। अगर हम बोलेंगे कि कोई Bacteria बहुत ही हॉट रीजन में पाया जाता है, तो उसको हम लोग थर्मोफाइल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, थर्मो मतलब टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर से रिलेटेड है, इसलिए थर्मोफाइल्स कहते हैं उसको, ठीक है ना। क्या कहते हैं उसको, थर्मोफाइल्स कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये हाई टेम्परेचर में पाया जाता है। आ गया बात समझ में? इसीलिए अगर हमने बोला यहाँ पे कि जो एक्सट्रीम पीएच में कोई Bacteria ऐसा है जो कि एसिड में या बेस में मिलेगा, तो जैसे जो एसिड में मिलता है तो उसे हम लोग कहते हैं एसिडोफाइल्स, ठीक है, यहाँ पे मिटा करके दिखा रहे हैं, एसिडोफाइल्स कहते हैं उसको, ठीक है। ये चीज़ जो Bacteria यहाँ पे आपको एसिड में यानी एक्सट्रीम पीएच में यानी कि बहुत ज़्यादा एसिडिक कंडीशन में मिलेगा तो उसको एसिडोफाइल्स कहते हैं। जो बेस में मिलेगा उसको एल्किनो, एल्कि, एल्कलीफाइल्स कहते हैं। अगर बहुत ज़्यादा जहाँ पे प्रेशर लग रहा होगा तो वैसे Bacteria को बोलेंगे हम लोग बैरोफाइल्स। ये सारे Bacteria के नाम हैं, ऐसे Bacteria जो उस कंडीशन में पाए जाएँगे ना, वैसे सारे Bacteria को क्या कह के पुकारेंगे, वो यहाँ पे टर्म है। समझ में आ रही मेरी बात ये चीज़? अगर हमने बोला यहाँ पे कि कुछ ऐसे Bacteria हैं जो पूरे ठंड में रहते हैं उसको सैक्रोफाइल्स कहते हैं। जो पूरा गर्म जगह पे रहता है वो Bacteria का ग्रुप को क्या कहेंगे, या प्रजाति को उसको क्या कहेंगे, उस Bacteria वाले अलग ग्रुप को थर्मोफाइल्स कहेंगे। जो हाई पीएच में होंगे उसको एसिडोफाइल्स, जो हाई प्रेशर में होगा Bacteria उसको बैरोफाइल्स, जो बिना सांस का रह ले Bacteria एनऑक्सी एनवायरनमेंट में यानी एरोबिक एनारोबिक Bacteria कहेंगे।
जो आपको डेजर्ट एरिया मरोल स्थल में भी Bacteria पाए जाते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं xerophiles bacteria. High radiation, high toxic, ऐसे और भी कंडीशन है जहाँ पे पाए जाते हैं। कुछ Bacteria ऐसे जो नॉर्मल एयर वाले कंडीशन में पाए जाते हैं, उसको एरोबिक Bacteria कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? एरोबिक Bacteria कहते हैं। ठीक है ये चीज़। जो एनॉक्सिक यानी कि जहाँ पे इन्वायरमेंट, जहाँ पे सांस नहीं होता, जहाँ पे ऑक्सीजन नहीं होता है, वहाँ पे रहने वाले Bacteria को क्या बोलते हैं? एनारोबिक Bacteria. अब मेरी बातें समझ में आ गई आपको? जैसे मैंने अभी बताया था कि स्नो में रहने वाले भालू को, ठीक है, उससे हम लोग क्या बोलते हैं? पोलर बियर, बस। चलिए अब हम लोग क्या है, External फीचर ऑफ Bacteria देखते हैं, External स्ट्रक्चर ऑफ Bacteria, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे मैं उतना डिटेल में आपको नहीं, NCERT में अब मैं लेके चलता हूँ, पहले मैंने आपको NCERT वाले पीडीएफ में लेके चलता हूँ, फिर मैं अब यहाँ पे आता हूँ, ठीक है। आ गई बात समझ में ये चीज? तो चलिए हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं कि आपका NCERT पीडीएफ में। अब देखिए यहाँ पे क्या है, NCERT पीडीएफ में आपको क्या यहाँ पे दिख रहा है। अभी जो टॉपिक मैंने प्रोकैरियोट अभी मैं पढ़ा रहा था, प्रोकैरियोट में देखिए यहाँ पे मैंने क्या बोला कि प्रोकैरियोट में आते हैं Bacteria, ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है, यहाँ पे mycoplasma, PPLO, pleuro pneumonia like organism, ठीक है, और ऐसे बहुत सारे Bacteria जो जनरली स्मॉल साइज के होते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं रैपिडली, ठीक है ना। यूकैरियोटिक्स में भी जैसे रैपिडली देन यूकैरियोट्स, यानी कि यूकैरियोट से ज़्यादा डिवाइड यानी मल्टीप्लाई करने का क्षमता प्रोकैरियोट में होता है। इस सेंटेंस को एसर्शंस रीजन के लिए याद रखिएगा। Bacteria का शेप कैसा होता है? चार शेप होता है, जैसा मैंने अभी बताया था। रॉड शेप का, कोकस को हम लोग स्पेरिकल शेप कहते हैं, विब्रियो को कॉमा शेप Bacteria कहते हैं, और स्पायरलम Bacteria को स्पायरल शेप का कहते हैं, जो कि घुमावदार होता है। Bacteria में आपको क्या चीज़ है, जो प्रोकैरियोट्स Bacteria है उसके क्या आपको wide variety of shapes and functions देखने के लिए मिलेंगे। उसमें बहुत सारे उसमें शेप्स एंड उसके अलग-अलग फंक्शंस होते हैं। किसके? प्रोकैरियोटिक सेल्स के। आ गई बात समझ में आप ये चीज़ क्लियर? जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये एक टिपिकल Bacteria का डायग्राम है जो कि एक से दो माइक्रोन मीटर का होता है। पीपीएलओ का 0.1 माइक्रोन मीटर है, वायरसेस का 0.2 से लेकर के 0.2 माइक्रोन मीटर तक होता है। और यहाँ पे अगर हम बात कर ले एक टिपिकल सेल का, यूकैरियोटिक सेल का, यानी कि चाहे प्लांट का हो, चाहे एनिमल का हो, चाहे कोई भी एक यूकैरियोटिक सेल का, उसका साइज होता है 10 से 20 माइक्रोन मीटर तक का, ठीक है। ये चीज़ आ गया बात समझ में, क्लियर है। अगर हम बात करें कि प्रोकैरियोट्स में, तो प्रोकैरियोट में जैसा कि हमने अभी जस्ट बताया था आपको कि प्रोकैरियोट्स में क्या होता है कि सेल वॉल होते हैं, लेकिन यहाँ पे कैप्सूल भी आपको याद रखना है। अभी हम लोग देखेंगे CELL ENVELOPE वाला जो अभी टॉपिक आएगा ना, उसमें दिया हुआ है साफ साफ क्या है, सेल वॉल से सराउंडेड होता है, सेल मेम्ब्रेन एक्सेप्ट सिर्फ और सिर्फ माइकोप्लाज्म में नहीं देखने मिलेगा। मैट्रिक्स आपको बीच में ना मैट्रिक्स फिलिंग यानी कि उसमें साइटोप्लाज्म होगा, वेल डिफाइंड नहीं होगा न्यूक्लियस, ठीक है, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रोकैरियोट्स में नहीं होंगे। जेनेटिक मटेरियल इसमें नेकेड होगा, यानी उसके ऊपर में कोई भी कवर या नहीं होगा प्रेजेंट किसी भी तरह का मेम्ब्रेन या लेयर, ठीक है।
उसके बाद में बोला गया है कि जो additional in addition genomic DNA, आपको इसमें एक्स्ट्रा जेनोमिक डीएनए देखने के लिए मिलेगा, एक्स्ट्रा डीएनए देखने मिलेगा, जिसको सिंगल क्रोमोसोम या सर्कुलर डीएनए यहाँ पे कह रहे हैं। और एक्स्ट्रा में कौन सा था, तो प्लाज्मिड था, जिसे हम लोग क्या बोल रहे थे यहाँ पे, प्लाज्मिड कह रहे थे, ठीक है ना। ये हो गया प्लाज्मिड, यहाँ पे हमको देखने मिलेगा एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए जिसे हम लोग कह रहे हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या है कि सर्टेन, यहाँ पे सर्टेन यूनिक फिनोटिपिक कैरेक्टर्स आपको भी कुछ कुछ और Bacteria में देखने मिलेंगे, ठीक है। और आपको याद रखना होगा एक बात, ये चीज़ क्लियरली कि ये जो प्लाज्मिड होता है, प्लाज्मिड का मेन फंक्शन क्या है, भले हमको ये ट्वेल्थ में पढ़ना है, ट्वेल्थ क्लास का जो बायोटेक का चैप्टर है, ठीक है ना, ये चीज़ बायोटेक का चैप्टर, बायोटेक्नोलॉजी वाला, उसमें हमको प्लाज्मिड का बहुत बड़ा रोल पढ़ना है वहाँ पे, वो एज अ वेक्टर काम करता है, ये चीज़ याद रखिए, ठीक है। अभी भले यहाँ पे डिटेल में नहीं जा रहे हैं प्लाज्मिड को लेकर के, लेकिन प्लाज्मिड याद रखिएगा, प्लाज्मिड एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल, जैसे ये मेरे पास में एक Bacteria का सेल है, इसके पास में अपना डीएनए है ही है ये, ठीक है, न्यूक्लियोइड जिसको कह रहे हैं। और यहाँ पे ना आपको गोल गोल ऐसे बहुत सारे आपको प्लाज्मिड देखने मिलेंगे। ये प्लाज्मिड में खास क्या होता है, ये प्लाज्मिड में ऐसा जीन होता है जो कि Bacteria को रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है। देखिए यहाँ पे लिखा भी है रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक्स, मतलब कि उसको क्या है, उस Bacteria का उस प्लाज्मिड वाले डीएनए में ऐसा जीन है कि जो Bacteria को ना एज अ जहर से बचाता। अगर उसके आसपास में कुछ जहरीला, कुछ टॉक्सिक सब्सटेंस अगर पाया गया या फिर मौजूद हुआ तो उससे वो प्लाज्मिड उसको बचाता है, ठीक है ना। ये चीज़ आ गई बात समझ में, क्लियर है। तो इसीलिए वो प्लाज्मिड के बारे में आपको याद रखना है कि प्लाज्मिड क्या होता है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, क्लियर ये चीज़। अब यहाँ पे देखिए कि नेक्स्ट में यहाँ पे क्या है, जो यहाँ पे लिखी है बातें कि नो ऑर्गेनेल्स। अब यहाँ पे क्या बोला है कि जो डीएनए होता है, और हाँ जो ये प्लाज्मिड है उसको हम लोग as a monitor bacterial transformation with foreign DNA, ये बायोटेक वाली बात है, इसे अभी ना नोट करके रखिएगा। इसे हम लोग जब क्लास ट्वेल्थ में जब पढ़ेंगे, क्लास ट्वेल्थ का बायोटेक वाला चैप्टर, तब उस वक्त में बताएंगे। इस पॉइंट को आप मार्क कर लीजिएगा बुक में, क्योंकि अभी बताने से ना वो अलग वो हो जाएगा, वो पूरी की पूरी अलग तरीके से। जैसे होता क्या ना, बस इतना अगर समझ सकते हैं तो समझिए मेरी बातों को कि जैसे ये सेल है, इसके अंदर में जो ये प्लाज्मिड था, इस प्लाज्मिड को हम लोग बाहर निकालते हैं, इसको कट करते हैं और इसमें ना हम दूसरा डीएनए को जोड़ करके अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट को इसमें ऐड करते हैं और ऐड करने के बाद वापस से हम इसको इसी Bacteria सेल में डाल देते हैं और इसके अंदर में ना ये, ये जो जीन डाले हैं अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट को, उससे हम क्या करवाते हैं, प्रोडक्शन करवाते हैं अपने प्रोडक्ट का, अपने जीन ऑफ इंटरेस्ट का जो प्रोडक्ट बनना है उसको उस Bacteria के अंदर में प्रोडक्ट को बनवाते हैं। इसको हम लोग बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ेंगे और डिटेल में, फिलहाल के लिए बस इतना समझिए, ये ट्रांसफॉर्मेशन में भी यूज होता है, ठीक है, क्लियर।
अब यहाँ पे अगर हम बातें करें, नेक्स्ट में अगर हम बातें करें कि जो प्रोकैरियोट्स होते हैं, प्रोकैरियोट्स में आपको क्या है, कुछ यूनिक इंक्लूजन्स आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। क्या देखने मिलेंगे? इंक्लूजन्स देखने मिलेंगे। अंदर की तरफ में उभार आपको इंक्लूजन्स देखने के लिए मिल सकते हैं, और अंदर की तरफ में उभार मेसोसोम्स भी आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको इसमें डीएनए के ऊपर में किसी भी तरह का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं मिलेगा देखने के लिए, ना ही तो इसमें कोई ऑर्गेनल्स पाए जाएंगे। यूकैरियोट्स में ऑर्गेनल पाए जाते हैं लेकिन प्रोकैरियोट्स में नहीं पाए जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ एक पाया जाएगा ऑर्गेनल, जो कि क्या है, राइबोसोम। और राइबोसोम क्या होता है? प्रोटीन सिंथेसिस का फैक्ट्री से कहते हैं, ठीक है। प्रोटीन का बनना जो है वो राइबोसोम में ही होता है। और जो स्पेशल, यहाँ पे देखिए एक और सेंटेंस है, a specialised differentiated form of cell membrane, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन से डिफ्रेंशिएट होकर के एक अलग अंदर की तरफ में उभार बनता है, जिसको हम लोग मेसोसोम कहते हैं। उसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, वो एक तरह से अ, बोल सकते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया का यानी कि एनर्जी में ऑक्सीडेशन में रोल प्ले करवाता है, ठीक है। मेटाबॉलिज्म में रोल प्ले करता है प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स का। किसका, कौन, मेसोसोम। और मेसोसोम असल में क्या चीज़ है, इनफोल्डिंग ऑफ, किसका इनफोल्डिंग है, सेल मेम्ब्रेन का, ठीक है ना, किसका है, सेल मेम्ब्रेन का। अब जैसे यहाँ पे समझिए, फिगर्स देख करके समझिए तब पता चलेगा कि इनफोल्डिंग किसे हम लोग कह रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ देखिए यहाँ पे अभी ना हम लोग एक एक करके सेल के अंदर का जो स्ट्रक्चर है, यानी उसके अंदर में जो ऑर्गन, ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं, क्या पाए जाते हैं, वो देखते हैं, ठीक है। अभी मेसोसोम की मैंने बात की, मेसोसोम आपको दिखाते हैं। पहले ये देखिए स्ट्रक्चर में सबसे पहले तो बाहर में आपको जो लेयर दिख रहा है उसमें आपको कैप्सूल दिख रहा है, ठीक है। कैप्सूल के बाद में आपको दिख रहा है इसमें सेल वॉल जो कि म्यूरिन से बना होता है, ठीक है ना, म्यूरिन। उसके बाद में आपको क्या दिख रहा है, इसके अंदर वाला जो वॉल है जिसे हम लोग क्या कह रहे हैं यहाँ पे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कह रहे हैं। ये चीज़ ये दिख रहा है, ये अंदर वाला सबसे अंदर का जो लेयर है ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये सेल वॉल हो गया, ये वाला, ये, ये जो ब्लैक से यहाँ पे मैं मार्क करूँगा उसको देखेगा, ये चीज़, ये अंदर वाला जो लेयर है इसे हम लोग क्या कह रहे हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन कह रहे हैं, ठीक है ना। ये अंदर वाली लेयर प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई। अब इसके बाद में क्या है, इसके अंदर में जो पाए जाते हैं ऑर्गेनल, एक ही ऑर्गेनल पाया जाता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, सेवेंटी एस का वो राइबोसोम होता है। ये दिख रहा है, ये राइबोसोम हो गया। इसके अंदर में आपको कुछ ग्रेन्यूल्स पाए जाएंगे जिसको हम लोग इंक्लूजन बॉडी कहते हैं। ये क्या है, इंक्लूजन बॉडी, ठीक है। ग्रेन्यूल्स हो गए यहाँ पे ये चीज़। फिर यहाँ पे क्या है, ये अटैच है, आपको पिली दिख रहा है, ये पिली यहाँ पे अटैच है। ये सेक्स पाइलस भी इसको कहते हैं। असल में एक Bacteria दूसरे Bacteria से सेक्स पाइलस के थ्रू कांटेक्ट करता है, जिसको हम लोग, अ, अ, कॉन्जुगेशन टर्म से कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, कॉन्जुगेशन। वो भी अभी हम लोग देखेंगे उस फिगर के थ्रू। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये फ्लैजेला जो कि क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से पूरी तरीके से अटैच होता है और ये बाहर निकला होता है, ये Bacteria को मूव करने में मदद करता है, ठीक है।
ये हो गया इसका न्यूक्लियोइड हो गया, यहाँ पे दिख रहा है ये चीज़। और न्यूक्लियोइड के अलावा भी एक्स्ट्रा डीएनए होता है Bacteria में, जिसे हम लोग ये प्लाज्मिड कह रहे थे। डन यहाँ तक ये स्ट्रक्चर देख लिए अभी हम लोग। अब इसके बाद में क्या है वो हम लोग देखते हैं इस स्ट्रक्चर में। अभी हम लोग को और क्या क्या देखना है। साइटोप्लाज्म हमने देखा, साइटोप्लाज्म कैसा होता है, कलरलेस होगा, कोलाइडल होगा, विस्कस होगा, ठीक है, मतलब कि एक तरह से बोल सकते हैं ना, जो हम लोग खखार या नेट जो होता है वो एक तरह से गाढ़ा फ्लूइड होता है, ठीक है ना, उस तरीके का आपको क्या है उसमें साइटोप्लाज्म वो कह रहा है उस तरह का होता है साइटोप्लाज्म प्रेजेंट Bacteria में। इसमें कोई भी ऑर्गेनल्स नहीं पाए जाते, मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स नहीं पाया जाता है, ऐसा नहीं कोई भी ऑर्गेनल नहीं पाया जाता है, पाया जाता है सिर्फ और सिर्फ राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है, ये चीज़। और राइबोसोम कैसा होगा, सेवेंटी एस, राइबोसोम का topic जब पढ़ेंगे ना तभी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे कि ये सेवेंटी एस और एटी एस क्या होता है, वो चीज़ देखेंगे। फिलहाल याद रखिए राइबोसोम होता है जो कि राइबोसोम प्रोटीन और एंजाइम को बनाने में मदद करता है, ठीक है। अभी मैंने बात की थी कि मेसोसोम, मेसोसोम क्या होता है, मेसोसोम एज अ माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन करता है। जैसे यूकैरियोट्स में मेसोसोम जो है वो क्या है, सॉरी प्रोकैरियोट्स में जो मेसोसोम है वो एज अ किसका काम कर रहा होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया का। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, दे रिप्रेजेंट यूकैरियोटिक माइटोकॉन्ड्रिया। ये क्या रिप्रेजेंट करता है, यूकैरियोटिक में जैसे माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी प्रोड्यूस करता है उसी तरह से या एनर्जी प्रोवाइड करता है ऑक्सीडेशन के लिए, यहाँ पे मेसोसोम प्रोकैरियोट्स में ये काम कर रहा होता है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा, ओके। और बहुत सारा रेस्पिरेशन यानी बैक्टीरियल का रेस्पिरेशन एंजाइम्स या फंक्शन उसको करवाने में मदद करता है, ठीक है। इंक्लूजन्स आपको दिख रहा है, ये गोल गोल इंक्लूजन्स जो फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स जिसे कहते हैं, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे इंक्लूजन के बारे में क्या बोला गया है, इंक्लूजन के बारे में ये बोला गया है यहाँ पे कि जो आपको दिख रहा होगा दे बिलीव टू प्रीलॉन्ग्ड, यानी कि ये क्या करते हैं ना, अपने फूड को स्टोर करके रखते हैं। Bacteria या प्रोकैरियोट्स में, जो भी प्रोकैरियोट्स में आते हैं वो अपने खाने को स्टोर करके रखते हैं इंक्लूजन बॉडीज में, ठीक है। और ये दो तरह का होता है, एक होता है ऑर्गेनिक और दूसरा होता है क्या चीज़, इनऑर्गेनिक इंक्लूजन बॉडी। इनऑर्गेनिक में जैसे क्या ये स्टोर करके रखते हैं, फॉस्फेट और सल्फर वाला ग्रेन्युल्स, ये छोटे छोटे जो ये है ना इस तरीके से ये दिख रहा होगा आपको फिगर में, ये छोटे छोटे से ये ग्रेन्युल्स को ये इस, ये इस तरह से ये देखिए, ये वाला लाइट ग्रीन में जो गोल मैंने किया, यहाँ पे गोल मैंने किया, ठीक है ना, ये लाइट ग्रीन में ये वाला ये हो गया, ये छोटे छोटे से ग्रेन्युल्स ये स्टोर करके रखते हैं, जिसमें कि ग्लाइकोजन आपको देखने मिलेगा, फॉस, पॉली हाइड्रोक्सी ब्यूटर, ब्यूटरेट ग्रेन्युल्स आपको देखने मिलेगा, फॉस्फेट ग्रेन्युल्स देखने मिलेगा, सल्फर ग्रेन्युल्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक इस तरह का ग्रेन्युल, ग्रेन्युल्स पाए जाते हैं Bacteria के अंदर में, ठीक है। आ गई बात समझ में यहाँ तक क्लियर।
अब हम लोग क्या है, बैक्टीरियल का न्यूक्लियस को देखते हैं। बैक्टीरियल का न्यूक्लियस क्या चीज़ आपको न्यूक्लियोइड के फॉर्म में देखने मिलेगा, ठीक है। अनलाइक यूकैरियोटिक, यूकैरियोट में आपको न्यूक्लियस देखने मिलेगा जो कि एडवांस होता है, जो कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से क्लोज होता है, जिसमें न्यूक्लियोलस भी प्रेजेंट होता है। लेकिन आपको you prokaryote में न्यूक्लियोलस ना देखने मिलेगा, ना न्यूक्लियोप्लाज्म देखने के लिए मिलेगा, ठीक है, और ना ही तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन देखने मिलेगा। असल में ये एडवांस डीएनए नहीं होता है, बस इतना याद रखिएगा। किसमें, प्रोकैरियोट्स में, ठीक है। आ गई बात समझ में, चीज क्लियर है आपको। इसमें प्लाज्मिड्स भी देखने मिलेंगे। क्या देखने मिलेंगे, प्लाज्मिड एक्स्ट्रा। देखिए यहाँ पे ये दिख रहा होगा आपको, ये एक्स्ट्रा है, ये बैक्टीरियल का मेन डीएनए, ये बैक्टीरिया का मेन डीएनए है, और ये जो प्लाज्मिड है ये एक्स्ट्रा सर्कुलर क्रोमोसोमल डीएनए, और इसके पास में ऐसा जीन होता है जो कि क्या करता है, बैक्टीरिया को टॉक्सिक और किसी भी अदर जहरीला पदार्थ जो उसके आसपास में रहता है ना, उससे बचाता है, ठीक है। आई बात समझ में यहाँ पे क्लियर है। यहाँ पे देखिए ये न्यूक्लियोइड, ये फिगर आपको दिख रहा होगा, ये बैक्टीरिया का डीएनए है और ये अंदर में यहाँ पे ये प्लाज्मिड दिख रहा है। ये थ्री डी एनिमेशन है, थ्री डी यहाँ पे ये पिक्चर है, उससे आप समझने के यहाँ पे इसको कोशिश कीजिएगा। ओके, आगे बात समझ में। बैक्टीरिया अपना रिप्रोडक्शन कैसे करता है, देखिए ये जो मैंने आपको सेक्स पाइलस बाइनरी फिजन तो आपको पता होगा, बडिंग जो खिल करके होता है, ठीक है, मतलब एक तरह से इस अपना क्या करता है, वो बड निकालता है और उससे अपना रिप्रोडक्शन करता है। और कंजुगेशन जो मेन बताने का मतलब है, ये कंजुगेशन में क्या होता है, इस फिगर को खाली देख करके समझिए। ये आपको फिगर दिख रहा होगा, ये एक बैक्टीरिया और ये दूसरा बैक्टीरिया। ये क्या करता है, जो ये डोनर बैक्टीरिया है वो सेक्स पाइलस, ये पाइल्स है ना, ये पाइलस, ये पीली जो है, यही पीली को ही यहाँ पे पाइलस कह रहे हैं, एक को पाइलस कह रहे हैं। तो ये पाइलस ग्रो करता है और ये दोनों आपस में क्या करते हैं, इस तरह से फ्यूज कर लेते हैं। क्या करते हैं, इसको फ्यूज कर लेते हैं। और यहाँ पे क्या है, डीएनए पॉलीमराइजेशन के थ्रू ये अपना एक अपना क्या करता है, ये प्लाज्मिड को इसका डुप्लीकेट बना करके दूसरे बैक्टीरिया के अंदर में अपना क्या कर रहा है, ये डाल दे रहा है। क्या चीज़ यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो ये अपना प्लाज्मिड यानी प्लाज्मिड डीएनए को ये इंसर्ट करवा देता है दूसरे बैक्टीरिया में। इसी को हम लोग बोलते हैं सेक्सुअल कॉन्जुगेशन। क्या बोलते हैं इसको, सेक्सुअल कॉन्जुगेशन। ये देखिए इसके पास तो था ही अपना प्लाज्मिड, ये अपना प्लाज्मिड का डुप्लीकेट बना करके, ये अपना प्लाज्मिड का डुप्लीकेट बना करके यहाँ पे और ये इसमें इंसर्ट कर दिया, और इसी को बोलते हैं एफ प्लाज्मिड। जो एक बैक्टीरिया दूसरे बैक्टीरिया में जिस तरह का प्लाज्मिड को ट्रांसफर करता है उसको हम लोग एफ प्लाज्मिड कहते हैं। ओके डन, यहाँ तक बातें। अब देखिए आपको यहाँ पे दिखेगा नेक्स्ट टॉपिक, हम लोग आते हैं अब cell envelope and its modification. कि प्रोकैरियोट्स में सेल इनवेलप यानी कि सेल इनवेलप क्या होता है, उसका जो सेल वॉल है, उसकी बाहरी परत है, वो कैसे बना उसको देखेंगे, और उसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन हुआ उस चीज़ को हम लोग यहाँ पे क्या है जानेंगे, उसको देखेंगे। तो सबसे पहले देखिए कि जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उसमें पर्टिकुलर क्या बैक्टीरियल सेल होते हैं, ये अब बताने की बात नहीं है। लेकिन जो उसका सेल इन्वेलप है यानी बाहरी परत, यानी बाहरी परत क्या है, उसका जो इन्वेलप है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है।
यूकैरियोटिक के तुलना में इसका जो CELL Envelope यानी बाहर वाला परत जो होता है वो कॉम्प्लेक्स होता है। कैसे? जैसे देखिए इसके बाहर में क्या है, कंसिस्टिंग टाइटली बाउंड, आपको तीन लेयर मिलेंगे, टाइटली बाउंड थ्री लेयर स्ट्रक्चर, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, इसको याद रखिएगा। सबसे बाहर में जो होता है आउटर मोस्ट, वो किससे बना होता है? वो ग्लाइकोकैलिक्स से बना होता है, फॉलोड बाय ग्लाइकोकैलिक्स से बना क्या होता है, कैप्सूल का असल में ये बात कर रहा है, किसका बात कर रहा है ये यहाँ पे कैप्सूल में, एनसीईआरटी यहाँ पे क्या है, कैप्सूल की बात की, ठीक है। दूसरा फिर लेयर कौन सा होता है, सेल वॉल, जो कि सेल वॉल एंड then उसके बाद में क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सेल वॉल ही क्या होता है, पेप्टिडोग्लाइकेन से बना होता है। सेल वॉल किससे बना होता है, पेप्टिडोग्लाइकेन से। और सबसे बाहर में जो उसका लेयर होता है वो किससे बना होता है, ग्लाइकोकैलिक्स से। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन किससे बना होता है, फॉस्फोलिपिड, फॉस्फोबाइलिपिड लेयर से बना होता है, ठीक है ना, ये चीज। अब अगर हम यहाँ पे बात करें कि असल में ये इतना आखिर बाहर का लेयर क्यों, तो असल में वो सिंगल प्रोटेक्टिव यूनिट एक तरह से बोल सकते हैं, प्रोटेक्शन के लिए काम कर रहा होता है Bacteria को। इसी, इसी इन्वेलप के कारण, इसी CELL Envelope के कारण, यानी कि उसका जो बाहरी परत है, यानी कैप्सूल, कैप्सूल में फिर आपको सेल वॉल दिख रहा एंड then उसके बाद में उसके जो उसका जो लेयर है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो इसी का केमिकल कंपोजिशन यानी सेल वॉल, जैसे कुछ Bacteria का Bacteria दो ग्रुप में बांटा गया है, किसके आधार पे, CELL Envelope के आधार के आधार पे। जैसे एक में आपको बोला जाएगा कि ग्राम पॉजिटिव Bacteria किसे कहेंगे और दूसरा ग्राम नेगेटिव Bacteria किसे कहेंगे, उसकी बात यहाँ पे कर रहे हैं। जैसे अगर हम बोले कि अगर ग्राम स्टेन से अगर हम उसको रंग करते हैं और उस पर वो रंग, रंग चढ़ जाता है, ठीक है, तो उसको हम लोग ग्राम पॉजिटिव Bacteria कहते हैं। और जिस पे रंग नहीं चढ़ता है, यानी एक तरह का स्टेन होता है, कलर होता है, डाई होता है, जो कि उसके ऊपर में डालते हैं, ठीक है, उसको हम लोग क्या है, staining procedure develop, develop by Gram Wiese, ठीक है, यानी एक तरह का ये स्टेन होता है, ये कलर स्टेन होता है। अगर उस पर कलर चढ़ गया तो उसको हम लोग कहते हैं ग्राम पॉजिटिव, और जिस पे कलर नहीं चढ़ा उसको हम लोग कहते हैं ग्राम नेगेटिव। अब ये कैसे होता है, किस तरीके से होता है, चलिए हम लोग फिगर के थ्रू समझते हैं, फिर नीचे में ये वाले टॉपिक को हम लोग अभी देखेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे जैसा कि अभी मैंने बोला आपको कि सबसे पहले तो हम लोग कैप्सूल देखें, इसका बाहरी परत यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये, ये सबसे बाहर में कैप्सूल, ये आपको उसका दूसरा वॉल सेल वॉल एंड अंदर वाला ये आपको प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और ये न्यूक्लियोइड हो गया, और इसमें क्या आपको सर्कुलर प्लाज्मिड भी देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। आपको ये फिगर में भी दिख रहा होगा ना, ये जो Bacteria है ना, Bacteria के बाहर बाहर में आपको जो मोटा सा कवर दिख रहा है वो असल में कुछ और नहीं, कैप्सूल है उसका। क्या है, कैप्सूल, ठीक है ना, ये चीज़। और आपको ये चीज़ मालूम होना चाहिए कि जिसके बाहर में कैप्सूल, कुछ Bacteria यहाँ पे क्या चाहिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कैप्सूल उसके ऊपर में प्रेजेंट है, ठीक है। आ रही बात समझ में? कैप्सूल का ही ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से लिया गया फोटो, ये देखिए यहाँ पे ये Bacteria स्ट्रेप्टोकोकस, ये Bacteria दिख रहा है, गोल गोल स्फेरिकल Bacteria, और इसके चारों तरफ में एक स्पेशल कवर लगा हुआ है, इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, कैप्सूल कह रहे हैं इसको, ठीक है। सबसे बाहरी परत यहाँ पे। अब आगे आते हैं हम लोग, यहाँ पे देखिए जरा, कि कैप्सूल के बारे में क्या बोल रहा है यहाँ पे, कैप्सूल किस चीज़ों से बना होता है मिल करके, तो कैप्सूल जो है वो बना होता है विस्कस आउटर मोस्ट लेयर से, यानी सबसे पहली बात तो कि सेल वॉल से भी बाहरी लेयर होता है, पॉलीसेक्राइड से बना होता है, पॉलीपेप्टाइड से, जिसको या ग्लाइकोकैले, ग्लाइकोकैलेक्स कह लीजिए, ठीक है। इसमें आपको दो परसेंट यहाँ पे क्या है, बोथ ग्लाइको पॉलीसेक्राइड्स पॉलीपेप्टाइड दो परसेंट होगा, वाटर नाइन्टी एट परसेंट होगा, और they are present only in some species of bacteria. Capsule भी ऐसा नहीं है कि सब में पाया जाएगा, कुछ ही Bacteria में आपको ये कैप्सूल मिलेंगे देखने के लिए, ठीक है। आई बात समझ में, क्लियर। कैप्सूल का काम क्या होता है, एड एडहेरेंस, प्रिवेंट डेसिकेशन, यानी कि उसको सूखने से बचाता है, डिहाइड्रेट होने से बचाता है Bacteria को, फैगोसाइटोसिस यानी कि एक तरह से उसको रेजिस्ट करता है, उसके आसपास में कुछ केमिकल है ना, तो उससे भी Bacteria को बचाता है, ठीक है, ये चीज़। नेक्स्ट इसका जो लेयर है सेल वॉल। अब यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट, इसका जो सेल वॉल होता है Bacteria का वो मोटा भी हो सकता है, पतला भी हो सकता है। किसके आधार पे? पेप्टिडोग्लाइकेन के आधार पे। अगर पेप्टिडोग्लाइकेन यहाँ पे किसी में ज़्यादा है और किसी में कम है, इसी के बेसिस पे हम लोग Bacteria को बोलते हैं ग्राम पॉजिटिव Bacteria और ग्राम निगेटिव Bacteria. बोले कैसे? तो देखिए यहाँ पे अगर हम यहाँ पे बात करें, यहाँ पे देखिए यहाँ पे कि दो तरह का आपको यहाँ पे देखिए इस स्ट्रक्चर को देखिए, फिगर को कहाँ गया, हम्म देखिए इस फिगर को आपके सामने दिख रहा होगा यहाँ पे कि दो यहाँ पे Bacteria का एक हम लोग एक बोल रहे हैं, एक को बोल रहे हैं ग्राम नेगेटिव, एक को बोल रहे हैं ग्राम पॉजिटिव। ध्यान से देखिएगा, ये है Bacteria का प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का भी स्ट्रक्चर पढ़ेंगे डिटेल में, सेल वॉल भी देखेंगे अभी। अभी यहाँ पे सेल वॉल पढ़ रहे हैं Bacteria का, वो देखिए यहाँ पे, ठीक है, Bacteria का सेल वॉल। जो ये सेल वॉल है, आपको एक का जो सेल वॉल है वो आपको पेप्टिडोग्लाइकेन यहाँ पे क्या है, मोटा दिख रहा है, मोटा परत आपको दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए पेप्टिडोग्लाइकेन का जो परत है वो क्या है, पतला दिख रहा है। क्या दिख रहा है आपको? पतला दिख रहा है। समझ में आई बात ये चीज? ग्राम निगेटिव Bacteria का जो कंपोजिशन जिसमें जो जिससे क्या है पेप्टिडोग्लाइकेन से जो ये बना होता है वो असल में क्या होता है, पतला होता है। और जो ग्राम पॉजिटिव है उसका जो पेप्टिडोग्लाइकेन कंपोजिशन यानी कि जो पेप्टिडोग्लाइकेन से बना हुआ ये सेल वॉल है वो मोटा होता है, ठीक है। और इसी वजह से जब इस पे रंग देते हैं ना इस Bacteria के ऊपर में, तो इसके ऊपर में जो ये ये गोल सा ऐसे Bacteria, जैसे इसका ये परत मान के चलिए ये मोटा हो गया, इसका परत मोटा है, तो इस पे अगर हम रंग देंगे, ठीक है, ये चीज़ जैसे इसको, हाँ देखिए यहाँ पे कि हाँ जैसे ये मैंने एक Bacteria बनाया, ये ये एक Bacteria है, ठीक है, इसका आपको क्या दिख रहा है, सेल वॉल मोटा यानी पेप्टिडोग्लाइकेन इसमें ज़्यादा है। लेकिन अगर हम एक Bacteria ये बनाते हैं, ठीक है, ये एक Bacteria मैंने बनाया, इसका क्या आपको दिख रहा है, ये इसका सेल वॉल पतला है। अब इस पे अगर हम रंग चढ़ाएँगे तो पतला वाला पे रंग चढ़ेगा, ज़्यादा दिखेगा, गाढ़ा नहीं दिखेगा, और मोटा वाला पे क्या है, रंग हमको दिखेगा, तो इसमें रंग रह, रह ही जाता है, इसमें रंग घुस जाता है इस Bacteria का सेल वॉल पे। कारण क्या है, क्योंकि पेप्टिडोग्लाइकेन मोटा होता है, ठीक है। तो इसीलिए इसे हम लोग कहते हैं ग्राम पॉजिटिव Bacteria और इसे कहते हैं gram negative bacteria. Cell envelope के आधार पे यानी सेल वॉल में पेप्टिडोग्लाइकेन का कंपोजिशन के बेसिस पे ये बातें हम लोग करते हैं। आई बात समझ में ये चीज़। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि कुछ यहाँ पे पॉइंट्स है जो लिखे हुए, वो देखिए कि, कि क्या होता है पेप-, पेप्टिडोग्लाइकेन जो है वो कौन सा केमिकल से कंपोजिशन क्या होता है उसमें, वो चीज़। पेप्टिडोग्लाइकेन क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है, एक ऐसा पॉलीमर जो कि क्रॉस लिंक्ड है, ठीक है, ऐसे क्रॉस टाइप में ऐसे क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है ये, ठीक है। फिर उसके बाद में ये क्या बोल रहा है कि ये किस तरह का है, इसमें आपको एसिड ये पेप्टिडो, पेप्टिडोग्लाइकेन का जो यहाँ पे केमिकल नेम है वो बताया जा रहा है, एन एसिटाइल म्यूरिक एसिड, यानी म्यूरिन से ये बना होता है। देख आपको बताए थे अभी कुछ देर पहले कि जो सेल वॉल है, सेल वॉल में आपको म्यूरिन देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। क्या चीज़ है, म्यूरिन। इसीलिए इसका जो पूरा पूरा जो केमिकल नेम है वो यहाँ पे एक तरह NEET में ये नहीं पूछ सकता आपसे, ये हाई लेवल में अगर आप देखेंगे तो आपको ये पढ़ने मिलेगा। जो Bacteria का ये सेल वॉल है ना, केमिकल कंपोजिशन, वो क्या है, एन एसिटाइल म्यू म्यूरामिक एसिड, और इसीलिए कॉमनली हम लोग क्या बोलते हैं, म्यूरिन। क्या बोलते हैं इसको, murein, M U E R I N, murein, ठीक है, म्यूरिन से बना होता है सेल वॉल। या तो एन एसिटाइल ग्लूका ग्लूकोसामाइन, ठीक है, जिसको शॉर्ट में नैग बोलते हैं या नैम बोलते हैं यहाँ पे, ठीक है। और इसी के बेसिस पे क्या है, ये दो हिस्सा में बटा होता है, एक ग्राम पॉजिटिव और एक ग्राम नेगेटिव। जैसा मैंने बताया अभी यहाँ पे, अगर कलर स्टेन हो गया तो उससे हम लोग कहेंगे ग्राम पॉजिटिव, और कलर स्टेन नहीं हुआ तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, ग्राम निगेटिव कहेंगे, ठीक है। आई बात समझ में। पेप्टिडोग्लाइकेन ग्राम निगेटिव में क्या होता है, वो आपको देखने के लिए कैसा मिलेगा, थिन देखने मिलेगा, और ग्राम पॉजिटिव में थिक देखने मिलेगा, ठीक है। ये देखिए, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये भी स्ट्रक्चर एक देखिए यहाँ पे, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ये पेप्टिडोग्लाइकेन एकदम पतला है यहाँ पे, और ये क्या दिख रहा है आपको, पेप्टिडोग्लाइकेन यहाँ पे मोटा है, ठीक है, gram positive and gram negative. देखिए यहाँ पे gram positive and gram negative का यहाँ पे कुछ डेफिनेशन है, यहाँ पे आप इसको देख सकते हैं। जैसे क्रिस्टल वायलेट कलर से या तो पर्पल कलर से हम लोग उसको क्या है, कलर करते हैं, ठीक है। ग्राम स्टेनिंग यहाँ पे कह रहे हैं, ग्राम स्टेनिंग यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव में large containing well cell wall containing large amount of peptidoglycan, लगभग कितना, 40 से 90% पेप्टिडोग्लाइकेन यहाँ पे केमिकल कंपोजिशन प्रेजेंट होता है, ठीक है ना, ग्राम पॉजिटिव Bacteria में। और इसमें क्या है, ग्राम नेगेटिव में कम होता है, अमाउंट उसका बहुत कम होता है, ठीक है। ये चीज़ अब आ गई बात समझ में यहाँ पे gram positive and gram negative की बातें, ओके।
अब देखिए यहाँ पे कुछ और यहाँ पे क्या है कि इसका हम लोग लेयर यहाँ पे देखते हैं और यहाँ पे समझते हैं। देखिए जैसा कि मैं अभी बोल रहा था आपको कि फ्लैजिला, आपको बस फ्लैजिला के बारे में याद रखना है। अगर आपको फ्लैजिला किसी Bacteria में आपको एक फ्लैजिला देखने मिलेगा उसको मोनोट्राइकस कहेंगे। किसी Bacteria में आपको दो तीन फ्लैजिला देखने मिलेगा उसको लोफोट्राइकस कहेंगे। एम्फीट्राइकस उसको कहेंगे जिसमें मुंडी के आगे, मतलब एक तरह समझिए दोनों छोर पे, ठीक है, दोनों एंड के तरफ में आपको अगर फ्लैजिला देखने मिलेगा उसको एम्फीट्राइकस Bacteria बोलेंगे। और उसके पूरे बॉडी पे अगर फ्लैजिला देखने मिलेगा तो उसको हम लोग पेट्रीट्राइकस कहेंगे, ठीक है। क्या बोलेंगे उसको? पेट्रीट्राइकस, ठीक है। ये चीज़ आई बात समझ में। अब यहाँ पे देखिए ये जो फ्लैजेला होता है ये क्या, इसमें क्या क्या पार्ट होता है वो चीज़ समझिए। फ्लैजेलिन प्रोटीन होता है, हुक होता है इसमें, ठीक है। मेरी बात को समझ ध्यान से सुनिएगा, जो NCERT का पॉइंट है मैं वो बता रहा हूँ। जो फ्लैजेला होता है, ठीक है, इस फिगर को देखिए, ये फ्लैजेला का ये बाहरी भाग है, इसको हम लोग फिलामेंट कहते हैं, ये आपका NCERT में है। ये वाला हुक जो कि पकड़ के रखता है फिलामेंट को, उसको हम लोग हुक कह रहे हैं। और ये नीचे वाला हिस्सा जो है यहाँ पे क्या चीज़ है, ये बेसल बॉडी में आता है। किस में आता है? बेसल बॉडी आपका NCERT में लिखा हुआ है, बेसल बॉडी जो कि क्या है, बेसल बॉडी जो कि क्या चीज़ आपको दिखेगा, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, ये दिख रहा है ना पेप्टिडोग्लाइकेन सेल वॉल हो गया, और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक में धंसा होता है ये फ्लैजेला, और ये Bacteria को मूव करने में मदद करता है। और ये बेसल बॉडी में बहुत सारा आपको पार्ट्स आपको दिख रहा है, ये चीज़ पेरीप्लाज्म हो गया आपको, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन, मोटर, यहाँ पे क्या मोटर स्विच लगा होता है जिसके वजह से ये एफ फिलीज प्रोटीन प्रेजेंट होता है, जिसके वजह से ये प्रोटीन इसको एक तरह से माउंट देता है और ये इस तरह से इसको क्या है गोल गोल ऐसे ऐसे घुमाता है, यानी एक तरह से बोल सकते हैं ऐसे ऐसे मूवमेंट करवाने में मदद करता है इस तरह से, ठीक है, सांप के जैसा पे। ओके, तो यहाँ पे रिंग है, ये डिटेल नहीं जाना आपको याद रखना है, ये बस ये हो गया इसका बेसल बॉडी, ठीक है, ये चीज़ बेसल बॉडी हो गया, ये इसका हुक हो गया और ये इसका फिलामेंट हो गया, ठीक है, फ्लैजेला का। और ये आपको साइड से दिख रहा है ना ये मोटा सा ये चीज़, ये इसका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन में प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक धंसा होता है पूरा, कैप्सूल से लेकर के सेल वॉल से लेकर के प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक ये क्या है धंसा होता है, ठीक है, ये फ्लैजेला। और पिली आपको पता है, पिली में आपको कौन सा पिली, पिली जो है वो किस प्रोटीन से बना होता है, पिलिन प्रोटीन से बना होता है, ठीक है। और ये आपको इस एक्सक्लूसिवली किस में आपको देखने मिलेंगे, तो ग्राम निगेटिव वाले Bacteria में ये पिली बहुत ज़्यादा पाया जाता है, उसमें ही ज़्यादा ये आपको देखने मिलेगा। पिली कंजुगेशन में भी मदद करता है, अभी हमने देखा ये सेक्स पाइलस के तौर पे एक तरह से कंजुगेशन यानी प्लाज्मिड को ट्रांसफर करने में भी मदद करता है, ठीक है। देखिए ये, ये आपको दिख रहा होगा ये Bacteria है, ठीक है ना, ये आपको दिख रहा होगा ये Bacteria, ये आपको सेक्स पाइलस, ये रियल में सेक्स पाइलस, ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में ये देखा गया है। और ये आपको ये साइड साइड में जो निकला हुआ दिख रहा है ना आपको पीला पीला ये चीज़, ठीक है, ये आपको यहाँ पे जो पीला पीला आपको दिख रहा है, ठीक है, ये आपको दिख रहा है पीला पीला इसमें साइड में निकला हुआ, वो क्या है, पीली है, क्लियर। ये आपको ग्राम निगेटिव Bacteria में ज़्यादा देखने मिलेंगे। कैप्सूल हमने देखा था। अब आते हैं हम लोग NCERT पे।
ठीक है, देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था अभी कि ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव किसके आधार पे होता है, ग्लाइकोकैलेक्स। ग्लाइकोकैलेक्स में क्या कंपोजिशन के बेसिस पे होता है, और कंपोजिशन भी किस चीज़ का भैया, तो पेप्टिडोग्लाइकेन का। अगर यहाँ पे लूज सीथ हुआ तो उसको हम लोग यहाँ पे लूज सीथ, उसके ऊपर में एक और होता है लूज सीथ, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, स्लाइम लेयर कहते हैं। क्या कहते हैं, स्लाइम लेयर। वो थिक हो सकता है, टफ होगा, उसी को, उसी स्लाइम लेयर को हम लोग क्या कहते हैं, कैप्सूल कहते हैं। क्या कहते हैं, कैप्सूल। हमने देख चुका अभी फिगर में, ठीक है। सेल वॉल क्या हुआ, सेल वॉल उसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, एक तरह से उसको फंक्शन प्रिवेंट करता है, मतलब Bacteria को अदर उसके आसपास का केमिकल जो सब्सटेंस है उससे बचाता है, उसको सेफ प्रोवाइड करता है, ये चीज़ हो गया। Plasma membrane selectively permeable membrane होता है, वो ऐसे ही किसी को भी अंदर बाहर कुछ मॉलिक्यूल को क्या आने जाने नहीं देता है, वो स्ट्रिक्ट होता है। बहुत ही कम ऐसे मॉलिक्यूल हैं, जब Bacteria को अंदर में किसी मॉलिक्यूल का ज़रूरत पड़ेगा तभी वो अंदर आने देगा, या तो फिर अगर बाहर जाना होगा तब वो बाहर जाने देगा, अदरवाइज वो नहीं देगा, यानी सेलेक्ट करके अंदर और बाहर होने देगा मॉलिक्यूल को। कौन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है। अभी हमने मेसोसोम के बारे में भी देखा, यहाँ पे क्या चीज़ है, स्पेशल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग मेसोसोम कहते हैं, और वो एज अ माइटोकॉन्ड्रिया प्रोकैरियोट्स में एज अ माइटोकॉन्ड्रिया वो काम कर रहा होता है, एनर्जी प्रोवाइड देता है। अंदर में हमने कुछ और एक्सटेंशंस देखे जिसको हम लोग कहते हैं वेसिकल्स के जैसा होता है, या ट्यूब्यूल के जैसा, या लैमली के जैसा प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये चीज़ आ गई बात समझ में यहाँ पे, क्लियर। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बातें बोली है कि जो डीएनए रेप्लिकेशन, आपको याद होगा कि जो पाइलस है, पाइलस के थ्रू क्या है, डीएनए रेप्लिकेट करके वो डिस्ट्रीब्यूट कर देता है अपने किस में, डॉटर में, रेस्पिरेशन में मदद करवाता है, ठीक है, सिक्रेशन प्रोसेस में मदद करता है। कौन, मेसोसोम की यहाँ पे बात हो रही है, help in respiration, secretion process, increase surface area, surface area भी इंक्रीज कर देता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का। एंजाइमेटिक कंटेंट हो गया। सम प्रोकैरियोट्स लाइक साइनोबैक्टीरिया, उसके पास में ऑलरेडी यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, जो ब्लू ग्रीन एल्गी Bacteria होता है ना, उसके पास में हेट्रो, हेट्रोसिस्ट नाम करके एक सेल होता है स्पेशल, उसके अंदर में नाइट्रोजन फिक्सेशन ऑलरेडी क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक्सटेंशन साइटोप्लाज्म देखें, क्रोमैटोफोर्स पाए जाते हैं जो कि पिगमेंट, इसी वजह से कुछ Bacteria आपको, अ, ऑलरेडी क्या है, कलर दिखेंगे। क्यों? क्योंकि उसमें क्रोमैटोफोर्स पाए जाते हैं, यानी कलर के वजह से वो आपको देखने के लिए मिलेंगे क्रोमैटोफोर्स, ठीक है। अभी मैंने बताया था कि Bacteria के पास में क्या है, फ्लैजेला प्रेजेंट होता है। फ्लैजेला में आपको क्या देखने मिलेगा, filament, hook and basal body, मैंने अभी जस्ट बताई ये चीज़, ठीक है। और आपको यहाँ पे देखिए, और आपको यहाँ पे क्या चीज़ है, मैंने फिर अभी बताया था कि पिली के बारे में भी, पिली स्पेशल प्रोटीन से बना होता है, ट्यूबुलर प्रोटीन होता है, ठीक है, जो कि हम लोग पिलिन प्रोटीन कह रहे थे। कौन सा, पिलिन प्रोटीन। अभी स्पेशल प्रोटीन का नाम क्या है, वही पिलिन, ठीक है ना, पिलिन। फिर यहाँ पे क्या बोला है, जो फिम्ब्री है, फिम्ब्री क्या होता है, स्मॉल ब्रिस्टल लाइक फाइबर्स होते हैं, यानी कि Bacteria का ही, यानी सेल वॉल से ये निकल रहा होता है एक तरह का ये फिम्ब्री। और ये फिम्ब्री क्या करता है, Bacteria को कहीं पे भी एक तरह से बोल सकते हैं स्टेबल होने में या किसी होस्ट टिश्यू के अंदर में घुसने में या उसके ऊपर में लटकने में ये मदद करवाता है, एक तरह से फ्रिक्शन प्रोवाइड करता है। कौन? ये फिम्ब्री, ठीक है, याद रहेगा यहाँ तक। अब नेक्स्ट में हम यहाँ पे दिया हुआ है जो क्या चीज़ है, ribosomes and inclusion body. Inclusion body भी हम यहाँ पे देख चुके हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे बोला आपको एक बात याद रखिएगा, राइबोसोम के ऊपर में डिटेल स्टडी जब हम लोग यूकैरियोटिक वाला पढ़ेंगे ना तब वहाँ पे हम लोग देखेंगे। इतना भी याद रखिए, यहाँ पे सेवेंटी एस राइबोसोम पाए जाते हैं। किसमें? आपको प्रोकैरियोट्स में जो राइबोसोम होता है वो सेवेंटी एस का पाया जाता है। राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस का साइट होता है। किसका? प्रोटीन सिंथेसिस का साइट होता है, ठीक है। ये सेवेंटी एस का होता है राइबोसोम यहाँ पे, ठीक है। आ रही बात समझ में? हम लोग इसके ऊपर में फिर और अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे राइबोसोम, ओके। फिर मैंने यहाँ पे आपको बता दिया किसके बारे में, मेसोसोम के बारे में यहाँ पे मैंने अभी बातें की थी। मेसोसोम के ऊपर में मैंने आपको sorry inclusion body, inclusion body क्या है, रिजर्व, रिजर्व फूड मटेरियल है, जो कि क्या करते हैं, आ, किसी भी तरह का मेम्ब्रेन बाउंड उसमें क्या आपको नहीं देखने मिलेगा, वो फ्री, फ्री मौजूद होता है, साइटोप्लाज्म में मूव होकर रहा होता है। क्या चीज़ होता है उसमें, phosphate granules, cyanophycin granules, glyco, glycogen granules, आपको गैस वैक्यूल्स, ठीक है, blue green and purple photosynthetic bacteria में भी आपको देखने मिलेंगे। जो ब्लू ग्रीन Bacteria हो गया, पर्पल या फिर ग्रीन फोटोसिंथेटिक, यानी रंग बिरंगा जो Bacteria है ना, उसमें आपको ये इंक्लूजन बॉडीज देखने मिलेंगे। और इंक्लूजन बॉडी कुछ और नहीं है, सिर्फ और सिर्फ रिजर्व फूड मटेरियल है, ठीक है ना। आई बात यहाँ तक समझ में, क्लियर? चलिए अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग यूकैरियोटिक देखेंगे, एंड यूकैरियोटिक के डिटेल पे हम लोग पढ़ाई करेंगे, ठीक है। कि यूकैरियोटिक का स्ट्रक्चर यहाँ पे हम लोग वो सारे चीज़ यहाँ पे हम लोग क्या है देखेंगे, यूकैरियोटिक का स्ट्रक्चर, एंड then आगे हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है। और याद रखिएगा अभी यहाँ पे हम लोग क्या है राइबोसोम को और डिटेल में पढ़ना है, जब, अ, प्रो, ये यूकैरियोटिक में जब आएंगे तब ये राइबोसोम को और डिटेल में हम लोग यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप सब पढ़ते रहिए एंड कीप स्माइल और डू सब्सक्राइब एंड शेयर, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज का क्लास यहाँ पे समाप्त करते हैं। Thank you.